अस्सलाम वालेकुम, welcome to Kharedari। मेरा नाम तैयब है और ये है infinix hot 40 Pro का gaming review और इसका pubg test। दोस्तों Infinix Hot 40 Pro recently Pakistani market में लॉन्च किया गया 46,000 रुपीज़ में। अब 46,000 के हिसाब से इस फ़ोन में स्पेक्स बहुत ज़्यादा तगड़ी लगाई गई हैं। यहाँ पे आपको आठ जी बी रैम के साथ दो सौ छप्पन G B built in storage देखने को मिलती है और इस रैम को आप आठ जी बी तक एक्सपेंड भी कर सकते हैं, यानी कि टोटल मिला के सोलह जी बी रैम बन जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पे मीडियाटेक का Helio G ninety nine chipset लगाया गया जो कि छः नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। mali G57 का GPU लगाया गया है। एक full H D plus resolution वाला डिस्प्ले है जहाँ पे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। बड़ा डिस्प्ले है, तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है। लेकिन देखना ये है कि ये फ़ोन गेम्स के लिए कैसा है। वाइल gaming यहाँ पे आपको लैग तो देखने को नहीं मिलता, वाइल gaming ये फ़ोन हीट तो नहीं होता, बैटरी की क्या सिचुएशन रहती है, इन सारी चीज़ों को टेस्ट आउट करेंगे आज के हम इस वीडियो में। तो इससे पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। इंस्टाग्राम पर जाकर जरूर फॉलो कर लें क्योंकि वहाँ पे कोई भी लेटेस्ट अपडेट होती है तो मैं सबसे पहले देता हूँ। अब आप लोगों को ज़्यादा बोर नहीं करता और हम चलते हैं infinix hot 40 Pro के gaming review की तरफ। ओके जी, आज हमारे पास infinix hot 40 Pro। सबसे पहले डिज़ाइन की बात कर लें तो भाई design looks too good. Back पे स्टारलेट डिज़ाइन है और ऐसा लगता है कि रात में सितारे गिर रहे हैं। देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। बैक साइड पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है, आईफोन से काफ़ी ज़्यादा रिजेम्बलेंस रखता है। अब बहुत सारे लोग नाराज़ हो जाते हैं कि भाई gaming test में डिज़ाइन का क्या काम, लेकिन भाई डिज़ाइन मैटर करता है क्योंकि यहाँ पे है इसका बॉक्सी टाइप फ्रेम जो कि उठाने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है। साथ ही साथ आप गेम खेलते हुए काफ़ी ईजिली इस फोन को ग्रिप कर सकते हैं। तो यहाँ पे डिज़ाइन का काम होता है भाई। अब आगे चल के इस फोन के डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे आपको 6.78 इंचेस का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले देखने को मिलता है, जहाँ पे पीक ब्राइटनेस 500 निट्स रखी गई है, तो काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले है। और सबसे जो इंटरेस्टिंग बात है यहाँ पे गेम लवर्स के लिए वो ये है कि यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज़ का हायर रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, जो कि डेफिनेटली आपके gaming एक्सपीरियंस को काफ़ी ज़्यादा स्मूथ करेगा। अब आगे चल के इस फोन की कुछ स्पेक्स की बात करें तो आठ जी बी रैम के साथ दो सौ छप्पन G B built in storage है। साथ ही साथ ये स्टोरेज यू एफ एस 2.2 पे बेस्ड है, जिसकी रीड और राइट स्पीड काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होती है। और डेफिनेटली जब रीड और राइट स्पीड ज़बरदस्त होती है तो भाई gaming एक्सपीरियंस खुद ब खुद ज़बरदस्त हो जाता है। यहाँ पे मीडियाटेक का Helio g99 chipset लगाया गया जो कि छह नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड है और mali G57 का GPU लगाया गया है। अब इस फोन के Antutu benchmark scores की बात करें तो भाई काफ़ी ज़्यादा interesting Antutu benchmark scores निकल के आए हैं जिस प्राइस कैप में ये फोन है। तो Infinix Hot 40 Pro में आपको तकरीबन 4,17,000 के आसपास Antutu benchmark scores देखने को मिलते हैं। अब ये स्कोर्स इस डिवाइस का असली सच बताते हैं कि भाई कितनी तगड़ी डिवाइस है। 46,000 रुपीज़ की प्राइस कैप में 4,17,000 के आसपास Antutu benchmark scores definitely is a very impressive number. PUBG को कर लिया मैंने यहाँ पे इंस्टॉल और इसको चला के देखते हैं। तो जैसे ही आप गेम को स्टार्ट करेंगे इसका डार लिंक इंजन मोड ऑन हो जाएगा, जो कि आपके फ़ोन को ऑप्टिमाइज कर देगा gaming के लिए और परफॉर्मेंस और ज़्यादा निकल के सामने आएगी। तो जैसे ही गेम स्टार्ट होती है वापस से मिलता हूँ आपके साथ।
जी हाँ दोस्तों, हमारी गेम यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। तो सबसे पहले चलते हैं हम इसकी सेटिंग्स में और देखते हैं किस तरह की ग्राफिक्स को सपोर्ट करता है ये फ़ोन। तो यहाँ पे आपको स्मूथ में पावर सेविंग, मीडियम, हाई और अल्ट्रा फ्रेम रेट्स की भी सपोर्ट देखने को मिलेगी। अब बैलेंस की बात करें तो यहाँ पे भी आपको अल्ट्रा फ्रेम रेट्स की सपोर्ट देखने को मिल रही है। एच डी की बात करें तो मैक्सिमम हाई फ्रेम रेट्स हैं, जबकि H D R mod available नहीं है। इसी तरह अल्ट्रा एच डी मॉड भी अवेलेबल नहीं है और यू एच डी मॉड भी अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे मैं स्मूथ के साथ अल्ट्रा को सिलेक्ट करता हूँ और चेकआउट करते हैं कैसी gaming परफॉर्मेंस निकल के सामने आती है। आगे चल के चेकआउट करते हैं भाई इस फोन में जायरो अवेलेबल है या नहीं। तो यहाँ पे इस फ़ोन में जायरो भी अवेलेबल है और बताता चलूँ कि ये एक हार्डवेयर बेस्ड जायरो है, तो यहाँ पे आपको किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे टीम डेथ मैच को मैंने सेलेक्ट कर लिया और खेल के देखते हैं टीम डेथ मैच और देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस निकल के सामने आती है। बाय the way दोस्तों, Infinix Hot 40 Pro की अनबॉक्सिंग भी हमारे यूट्यूब चैनल पर लाइव है। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। तो जैसे गेम स्टार्ट होती है वापस से मिलता हूँ आपके साथ। जी हाँ दोस्तों, हमारी गेम यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। सबसे पहले जायरो को टेस्ट आउट कर लें तो भाई gyro is working too well, किसी किस्म का डिले नहीं है, किसी किस्म का लैग नहीं है, कोई सेंसिटिविटी इशू नहीं है और काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से जायरो वर्क कर रही है। बताता चलूँ कि एक हार्डवेयर बेस्ड जायरो है, तो डेफिनेटली अगर आप एक जायरो प्लेयर हैं तो आप Infinix Hot 40 Pro को बेफिक्र होकर कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जायरो वाली साइड से किसी भी किस्म का कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। अब आपको पता है कि आपका भाई ज़रा जायरो में नैला है और जायरो में नहीं खेल पाता, तो भाई जायरो को कर रहा हूँ यहाँ से मैं बंद और बाहर निकल के देखते हैं ग्राफिक्स कैसे निकल के सामने आती हैं। तो graphics are too good, green colour काफ़ी नेचुरल नज़र आ रहा है, वुड का कलर काफ़ी नेचुरल है और डिस्प्ले का रिस्पॉन्स तो बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। काफ़ी स्मूथली चल रही है गेम। मोस्टली डिवाइसेस स्टार्ट में कंपाइलिंग करती हैं, लेकिन भाई यहाँ पे किसी भी किस्म का कोई कंपाइलिंग वाला इशू नहीं है, कोई frame drop देखने को नहीं मिल रहा, कोई लैग देखने को नहीं मिल रहा और डिस्प्ले बहुत ज़्यादा स्मूथली वर्क कर रहा है। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इतना स्मूथ डिस्प्ले होगा। 120 हर्ट्ज़ यहाँ पे लगाया गया, लेकिन मैं 120 हर्ट्ज़ 46,000 वाले रेंज में इतना स्मूथ रिजल्ट एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, लेकिन यहाँ पे रिजल्ट बहुत ज़्यादा स्मूथ निकल के सामने आया। बाय the way यहाँ पे आप लोगों को एक डिस्क्लेमर देता चलूँ कि मैं आप लोगों को अपना गेम प्ले दिखाने नहीं आया। यहाँ पे हम डिवाइस का pubg test कर रहे हैं, तो सिर्फ डिवाइस की बात होगी, यहाँ पे मेरे गेम प्ले की बात बिल्कुल नहीं होगी। उसकी मेन रीज़न ये है कि भाई गेम प्ले मैं इसलिए भी नहीं दिखा सकता आप लोगों को यहाँ पे, क्योंकि हर बंदा अपनी अपनी डिवाइस पे ना सेट होता है। अब हम जब pubg test कर रहे होते हैं तो डिफरेंट डिवाइसेस पे कर रहे होते हैं, तो हम लोगों का हाथ सेट नहीं होता, तो डेफिनेटली हम लोग आपको अच्छा गेम प्ले नहीं दिखा सकते। तो यहाँ पे गेम प्ले नहीं दिखा रहा, डिवाइस का टेस्ट करेंगे और device is working too well, किसी भी किस्म का यहाँ पे लैग देखने को नहीं मिल रहा, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। अब ये एनिमी 2-3 हमारे सामने आ गई थी, यहाँ पे भी आपको किसी भी किस्म का कोई लैग देखने को नहीं मिला और यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये फ़ोन वर्क कर रहा है। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि 46,000 रुपीज़ में आपको इतनी अच्छी gaming परफॉर्मेंस भी देखने को मिल सकती है। यहाँ पे 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और मीडियाटेक का Helio g99 chipset लगाया गया जो कि 6 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। mali G57 का GPU लगाया गया और यहाँ पे फ़ोन की परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी ज़्यादा कमाल लग रही है। इतनी कमाल मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। अब 46,000 रुपीज़ में जी नाइन्टी नाइन होना और साथ ही साथ 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होना डेफिनेटली एक बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव बात है। यहाँ पे बहुत एक्यूरेटली वर्क कर रहा है फ़ोन, 5 किल कर चुका है आपका भाई और अभी भी हम नूब कहलाते हैं भाई, और बार बार, और नहीं भाई नहीं मर पाया। खैर दोस्तों यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त डिवाइस चल रही है और बताता चलूँ कि यहाँ पे यू एफ एस 2.2 की स्टोरेज लगाई गई है, जिसकी रीड और राइट स्पीड ना अच्छी होती है, तेज़ होती है। तो डेफिनेटली यू एफ एस 2.2 से भी आपकी gaming परफॉर्मेंस पे बड़ा फ़र्क पड़ता है, क्योंकि रीड राइट स्पीड अच्छी होती है तो आप लोगों को अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है, फ्रेम ड्रॉप्स देखने को नहीं मिलते, लैग देखने को नहीं मिलता। अब एंजॉय करें आप थोड़ा सा गेम प्ले को, और गेम के एंड पे देखते हैं हम गेम जीतते हैं या हारते हैं और डिवाइस की क्या पोजीशन निकलती है और हमारी डिवाइस हीट होती है या नहीं होती। बाय the way ये अभी मैं तीसरी चौथी गेम खेल रहा हूँ, तो डिवाइस को हीट करने की फुल कोशिश कर रहा हूँ, तो एंड तक देखिएगा क्या रिजल्ट निकल के सामने आता है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे हम गेम हार चुके हैं, क्योंकि भाई हमारे जो बाकी प्लेयर्स थे ना वो हमारा साथ छोड़ के चले गए। अब यहाँ पे आपके भाई ने किए हैं 9 किल और लिटरली मेरा gaming एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा कमाल निकल के आया और मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इतना अच्छा गेम प्ले इस फ़ोन पे निकल के सामने आएगा। अब यहाँ पे 9 किल कर दिए हैं और इस वक्त भाई डिवाइस की बैटरी है 93%। ऑलमोस्ट मैंने 25 से 30 मिनट इस फ़ोन पे गेम खेली है और मेरा एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा कमाल निकल के आया है, चाहे वो डिस्प्ले का हो, चाहे वो स्मूथनेस का हो, चाहे वो हैंडलिंग का हो, फ्रेम ड्रॉप्स का हो, किसी किस्म का मुझे कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला। अब डिवाइस का टेस्ट आउट कर लेते हैं टेम्परेचर का, और यहाँ पे 20.6 हो चुका है भाई हमारा रूम टेम्परेचर। और डिवाइस की बात करें तो यहाँ पे 31.6, टॉप साइड की बात करें तो 31.8, बैक साइड की बात करें 31.6 और सा-, टॉप साइड की बात करें तो 33.3। तो ओवरऑल यहाँ पे 25 से 30 मिनट की gaming के बाद भी डिवाइस बहुत ज़्यादा हीट नहीं हुई, कोई 40-45 डिग्री का इसने टेम्परेचर गेन नहीं किया। तो डेफिनेटली अगर आप बजट में 46,000 रुपीज़ की रेंज में एक अच्छा gaming फ़ोन लेना चाह रहे हैं तो infinix hot 40 Pro से अच्छी ऑप्शन मेरे पास अभी तक नहीं है, क्योंकि यहाँ पे 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है, चार लाख सत्रह अठारह हज़ार के आसपास Antutu Benchmark स्कोर्स देखने को मिलते हैं, एक अच्छा फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले है, फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, खूबसूरत डिज़ाइन है, 108 मेगापिक्सल के कैमराज हैं बैक साइड पे, फ्रंट साइड पे 32 मेगापिक्सल के कैमरा है। तो भाई और क्या लेना है 46,000 में। तो डेफिनेटली आप इस फोन को gaming के लिए कंसीडर कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो उसको प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। Infinix Hot 40 Pro के बारे में मजीद कुछ जानना हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगली वीडियो तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।